अकोला जिले में महान के कटेपूर्णा धरण में अच्छी बारिश की कारण 86 प्रतीशत की उपर जल स्टोरेज होने की वज़ा से शनिवार सुबा 12 बचे से लगातार 4 गेटों को 10 सेंटीमिटर तक खोल कर पानी छोड़ा गया प्राप्तिचानकारी के अनुसार 15 अगस तक इस डैम में लगभाग 85 प्रतीशत पानी होना चाहिए लेकिन अच्छी बारिश होने की वज़ा से और आगे भी मौसम विभाग द्वारा बारिश की चेताउनी देने के बाद महान डैम प्रवंधक द्वारा निर्णा लेते हुए धरण के चार दर्वाजे शनिवार से खोले गए डैम से पानी छोडने का सलसला 5-6 प्रतीशत कम होने तक चलता रहेगा आज सुबा साथ बजे सभी चार गेटों को बंद कर दिया गया यदि बारिश अच्छी होती है और डैम में पानी और जादा बढ़ता है तो इन दर्वाजों को 20-30 सेंटीमिटर तक खोल दिया जाएगा अच्छी बात या है कि अभी किसी तरह के नदी किनारे रहने वालों को कोई दिक्कत नहीं है आपको बता दे कि इस डैम का पानी पूरे अकोला शहर को और आसपास के 82 गां को साथ ही M.I.D.C. परिसर और 20 प्रतिशत तक का पानी खेतों की सिचाई के लिए इस्तमाल होता है जिसे अकोला शहर के नागरिकों के लिए इस साल के पानी की समस्या पूरी तरहा हल होती नजर आ रही है इस वक्त हम आकोला जिला के काटे पूरनबान जो के महान में इस्तित है यहाँ पर मौजूद है आकोला जिला में पिछले दिनों से लगतार बारिश हो रही है जिसकी वजे से यहां का जो मान का जल इस तरह हो लगतार बढ़ते जा रहा है और बताया जाता है कि अगस्त तक यहां 15 अगस्त तक यहां पर 85% डैम में साथा होना चाहिए जल का जो बढ़ रहा है इसको लेकर यहां का पानी छोड़ा गया आइए इसी बारे में हम चर्चा करते हैं यहां के जो अधीकारी है निलेज जी इन से के सबसे पहले तो निलेज जी सब आपका आइन 24 में स्वागत है यह बताइए कि यह जो साथा है पानी का अभी फिलाल कितना होना चाहिए था और आप तब से यहां पानी छोड़ रहे हैं जो अपना चाहिए पानी छोड़ा तो चार गेट अपने दस सेंटेमेंटर चोड़ दिये तो 32.80 मेंटर क्यूप पर सेकंड से अपने इस काटेपूरणा डैम में डैम से रिवर में पानी छोड़ दिया फिलाल बारिश के आशर कम है जो अपना जो अपना कैच्च्मेंड जो काटा से जूरु आता है अपना माले का जो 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 में कैच्च्मेंड एरिया है वहां बारिश कम है इसलिए हमने गेट सिर्फ 10 सेंटेमेंट से खोल दिये फिलाल कोई बाढ़ कोई टेंशन नहीं आपनको लेकिन अपनको 15 अगस्तक इस डैम का लेवल 85 पर सेंटक निका अगर एक बार डैम 82 परसेंट आ गया तो हमें गेट बंद करते हैं यह जो साथा है पानी का तो यह किसको प्रवाइड होता है का अकोला जिला में कहां कहां यह पानी जाता है यह जो काट्डेपूर्णा डैम है यह तो जादा तर इसका पानी डिंकिंग वाटर को जाता है उसके बाद में मुर्तुचापूर शहर को जाता है इसके आंदर चौशर्श खेड़ी योजना आती है फिर एमाइडीशी को जाता है इसके बाद में जो पानी 24 परसेंट आपन बाश्रवाइड करते हैं जो आपना 15 अक्टूबर को जो साथा होता है यह सारा मिलाकर जो अक्टर सिंचन को है यह बहुत ज्यादा खारपम पट्टा आप उनका जो आकोला तालुका में है अपना डैम आको बार्शी टाकली में है लेकिन इसका ज्यादा सिंचन आकोला तालुका में होता है इसलिए जितना भी पाना पानी बज़ दाएगा वह आपन नोवंबर से तो उसको मार्श तक उसकी सिचाई कर देंगे तो यह थे हमारे साथ मिले जी जो यह बता रहे थे के आकोला महानगर पाली का को इसका पानी पीने के लिए जो उपलब्द होता है साटा वो यहीं से होता है और इसके अलावा भी बहुत सारे खेड़े विबात को और 86% के बा है वो पूरी तरह भरा लबाला भरावा नजर आ रहा है और यहांसका पानी को भी लगतार डिश्चाज करना शुरू है जो आकोला महानगर पाली का के हद में रहने वाले शेहरी विबाग में रहने वाले लोगों के लिए एक खुश कबरी की बात है कैमरा में नंद गोपा आइन ट्वेंटिवर अकोला से